दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। अगर आप paytm postpaid इस्तेमाल करते हैं या फिर इन फ्यूचर कभी इस्तेमाल करने को सोच रहे हैं तो आप सभी को पता ही होगा कि उसमें जो लिमिट मिलता है उसका इस्तेमाल करके अगर आप सही समय पर पेमेंट नहीं करते हैं तो ऐसे में आपको लेट पेमेंट फ़ी देना पड़ता है। अब यही जो लेट पेमेंट फ़ी पहले लग रहा था उसे बदलकर अब नया से लागू किया जा रहा और यहाँ पर लेट पेमेंट चार्ज बढ़ाया गया है, जो कि एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से ये लागू हो चुका है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पहले जो है paytm postpaid की लेट पेमेंट फ़ी क्या थी और अब आप लोगों को कितना तक देना पड़ेगा। इसलिए ध्यान रखिएगा, लेट पेमेंट फ़ी से अगर आपको बचना है तो आप लोग जो है सही समय पर बिल पेमेंट करिएगा। अगर सही समय पर बिल पेमेंट नहीं कर पाती हैं तब आपको लेट पेमेंट फ़ी देना पड़ेगा। चलिए दिखाते हैं कितना अब देना पड़ेगा। दोस्तों आप सभी को अच्छे से समझाने बताने के लिए हमने एक पी डी एफ यहाँ पर बनाया है जिसमें पहले वाला और अब वाला दोनों को ऐड किया है और जहां पर मैंने पीला कलर से रंगा है ये जो है नया वाला, यानी इसमें बदलाव किया गया है। तो देखो पहले क्या था paytm postpaid का लेट पेमेंट फ़ी, उसे आप देखिए अप टू हंड्रेड रुपया तक कोई भी फ़ी नहीं था, अभी भी आपसे कोई भी फ़ी नहीं लिया जाएगा। लेकिन अगर हम एक सौ एक रुपया से लेकर ढाई सौ रुपया के बारे में बात करें, मतलब आप इसका पोस्ट पे इस्तेमाल करते हैं और वहां पर आप अगर सही समय पर पेमेंट नहीं किए हैं तो देखा जाता है कि आपने कितना इस्तेमाल किया है, कितना बकाया है, तो उसी का यहाँ पर रेंज है, रेंज के अनुसार से चार्ज लगता है मंथली बेसिस पर। तो आपको मैं बता देता हूँ, एक सौ एक रुपया से ढाई सौ रुपया तक पहले आपको दस रुपया की चार्ज देना पड़ता था, यहाँ पर मंथली के अनुसार से यानी पर मंथ के अनुसार से, वही अब इसे बढ़ाकर पच्चीस रुपया कर दिया गया है। इसके साथ ही ढाई सौ यानी दो सौ इक्यावन से लेकर पाँच सौ रुपया तक के पहले चार्ज था पच्चीस रुपया, लेकिन अब इसे बढ़ाकर पचास रुपया कर दिया गया है। पाँच सौ एक रुपया से लेकर एक हज़ार रुपया की यहाँ पर रेंज है जो कि बकाया है, इसका चार्ज आपको पहले पचास रुपया लगते थे, लेकिन अब इसे बढ़ाकर हंड्रेड रुपया कर दिया गया है, यानी कि डबल कर दिया गया है। साथ में मैं आपको बता दूं एक हज़ार एक से लेकर दो हज़ार रुपया तक हंड्रेड रुपया के चार्ज था। वहीं अगर आप नया स्लैब से देखोगे तो एक हज़ार एक से लेकर पच्चीस सौ रुपया का रेंज दिया गया है, जिसमें ढाई सौ रुपया की चार्ज आपसे किया जाएगा। तो ये जो चार्जेस है वो दो गुना से ज़्यादा आपको लग रहे हैं, जो कि आप देख सकते हैं। दो हज़ार एक रुपया से लेकर पाँच हज़ार तक पहले था ढाई सौ रुपया, अब आपसे दो पच्चीस सौ एक से लेकर पाँच हज़ार तक के लिया जाएगा पाँच सौ रुपया, यानी पूरे के पूरे ये डबल कर दिया गया है। और एक नया चार्ज जोड़ा गया है जो कि मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर पाँच हज़ार एक से लेकर इससे ऊपर जितने भी आपका बकाया रहता था इस पर मात्र पाँच सौ रुपया आपसे चार्ज किए जाते थे, लेकिन अब यहाँ पर पाँच हज़ार एक से लेकर इससे ऊपर जितने भी बकाया रहेगा उस पर आपको सात सौ पचास रुपया का चार्ज देना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर नया देख सकते हैं एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से ये चीज़ें paytm लागू कर दी है। इतना ही नहीं, इन्होंने ये भी लिख रखा था कि अठारह प्रतिशत की जीएसटी एप्लीकेबल होगा। मतलब ये जो आप फी दे रहे हो उस पर अठारह प्रतिशत की जीएसटी आपको अलग से देना पड़ेगा। तो आप समझ जाओ कि ये जो चार्जेस है वो तो paytm लेगा ही, प्लस में अठारह प्रतिशत की और ऊपर से आपको जीएसटी देना पड़ेगा। तो चार्जेस बिल्कुल डबल डबल किया गया है, कहीं कहीं पर डबल से ज़्यादा भी किया गया है। ये चीज़ें आप यहाँ पर देख लीजिए। तो दोस्तों आपने देखा कि paytm postpaid पर जो यहाँ पर लेट पेमेंट चार्ज था वो किस प्रकार से बढ़ाया गया है। तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए क्या आप paytm postpaid इस्तेमाल करते हैं, और अगर आप करते हैं तो उसका बिल पेमेंट कभी ऐसा हुआ है कि आप टाइम पर नहीं दे पाए हैं और आपसे इस तरह के चार्ज लगा है। वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा। बाकी आप लोग जो है जो भी इस्तेमाल करेंगे कोशिश करिए समय पर पेमेंट करिए ताकि इस प्रकार के अतिरिक्त चार्जेस से बच जाए। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।